नहीं हम तो कभी नहीं आएंगे आपके गाओं में, ये बोल हमारे नहीं, सारन के सांसद राजी प्रताप रूढी के हैं, जो मोदी जी के खास माने जाते हैं और पुर्व केंद्रिये मंत्री रह चुके हैं, जनता के बीच जब गएं और जनता ने उनसे सवाल कर दिया, तो ये कहने लगें कि नहीं हम नहीं आएंगे, चुनावी सभाव और रैलियों में ये दावा करने वाले नेता कि हम 24 घंटे आपके लिए उपलब्द रहेंगे, कैसे किसी एक व्यक्ति के प्रस्न पूछ देने भर से इतना खफा हो जाता है कि ये कहने लगता है कि नहीं हम तो नहीं आएंगे, जब आप ये खवर को सुनेंगे तो अपना माथा पीट लेंगे और ये भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि कैसे एक नेता आपको आपके वोट के लिए बरगलाते हैं, लेक सारन के सांसद जो हैं, राजी उप्रता पूड़ी जो पिछले 10 वर्सों से सारन में सांसद हैं, और इस बार भारती जनता पार्टी के तरफ से फिर से परत्यासी के रूप में उत्रे हैं, एक अलग ले में चल रहे हैं, राजी उप्रता पूड़ी पर लगातार ये आरोप लगता है कि वो हवा हवाई नेता है, छेतर में नहीं पाए जाते हैं, और इस चीज को लेकर के जब जनता में रोज दिखाई देता है, जब जनता उनसे प्रस्न पूछ बैठती है, तो जला जाते हैं, जन संपर्क के दारान राजी उप्रता पूड़ी जब छेतर में घूम रहे थे, तब एक ब्यक्ति उनसे ये प्रस्न कर देता है, कि आपसे जाओं में गैस पाई प्लाइन आ गया है ना जी, सामने से जवाब आता है कि हाँ आया है, तो बोलते हैं कि अई सही आ गया है, मेहनत लगता है, तब आता है, उसके बाद तुरत बाद राजी उप्रता पूड़ी हमला करते हैं, कि 24 गंटे बिजली में रह रह रहे हैं, आपके गाउं में बिजली थी, और ना आपके गाउं में गैस पाईपलाइन था, ये कहते हुए, राजी प्रता पूड़ी आगे बढ़ने लगते हैं, और जब वो अब्यक्ति ये कहता है, कि आना तो पड़ेगा आपको, बताना पड़ेगा, तो राजी प्रता पूड़ी कार यानि की बिजली, जो बिहार सरकार मुहया कराती है, सरक जादतर सरकों जो होती है गाउं घरों की, वो मुख्यमंत्री ग्राम सरक योजना के तहट बिहार सरकार के द्वारा बनाया जाता है, और उसका क्रेडिट कैसे राजी प्रता पूड़ी अपने नाम पर बिटोर आप समझे इस चीज को कि भारतिय जनता पार्टी जो लगातार ये दावा कर रही है कि अब की बार 400 पार उसका असर जो है इनके सांसदों के बीच में कितना है, वो अपने जीत को ले करके इतना है कि जनता जब उनसे प्रशन कर देती है तो वो जला जाते हैं और जनता से जाते हैं, ये पहली बार नहीं है जब किसी भारतिय जनता पार्टी के सांसद ने ऐसा किया हो, कुछ दिन पहले हमने आपको एक ख़बर सुनाया था गिराज सिंग का, जो एक ब्यक्ति के कहने पर माफी नहीं मांगते हैं और जब वो ब्यक्ति कहता है कि आपने बेगुसर एसे माफी मांगना पड़ेगा, तो कैसे गिराज सिंग कहते हैं कि हम कभी माफी नहीं मांगेंगे बेगुसराय से, अक्सर भारतिय जनता पार्टी के सांसदों के द्वारा ऐसे बोल सामने आ जाते हैं, वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करे, मुझफर पुर के सांसद पांग ले रहे हैं, और दूसरी तरफ कुछ लोग हैं, जो जनता के प्रस्न कर देने पर जला जा रहे हैं, जनता जब उनसे प्रस्न करती है, कि आप काम नहीं करते हैं, आप छेतर में नहीं पाये जाते हैं, तो वह गुसा जाते हैं, अब राजी उप्रताप रूढ़ी के इतना confident हैं कि जन्ता से ये कह देते हैं कि हम तो नहीं आएंगे अब आप इस परीके से सोचिए कि अगर सामने से वही ब्यक्ती ये भी कह देता कि हम आपको कभी vote नहीं देंगे कभी भारतिय जन्ता पाटी को vote नहीं देंगे तब राजी उप्रताप रूरी क्या करते या फिर उनकी दसा क्या होती बाकि इस सीज को लेकर कि आप क्या सोचते हैं आपकी क्या राय है कमेंट के बाद धमस अपना विचार हम तक भेजिएगा जरूर और देखते रहिएगा जंता जंसन मेरे नाम वेद प्रकास है